नमस्कार दोस्तों, सभी PF Members के मोबाइल फ़ोन पर PF Office की तरफ से एक Message भेजा गया है, जिसका स्क्रीनशॉट आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो। तो इस वीडियो में आप सभी PF Members को इस Message के बारे में पूरी की पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। और आप लोग को बता दूं 101% ये Message आपके भी मोबाइल फ़ोन पे आया होगा, ठीक है ना। अगर आया है तो एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अब देखिए, अब मैं आप लोग को बता दूं कि सभी PF Members का मेरे पास सुबह से कॉल आया जा रहा है, Message आ जा रहा है कि सर हमारे मोबाइल फ़ोन पर PF Office की तरफ से ये Message आया है, तो प्लीज़ आप एक वीडियो बना के ज़रूर बताइए कि Message क्यों आया है, क्या ये PF Office का कोई अपडेट है, इससे PF Members को कोई फ़ायदा मिलेगा या नुकसान है, क्या है। तो इसीलिए इस वीडियो में आप लोग को Message के बारे में पूरी की पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ, ठीक है ना। आप स्क्रीनशॉट आप लोग Message का देख सकते हैं। आप सबसे पहले मैं आपको इसका मतलब बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है कि third live session of EPFO on PF advance claims on ninth July at twelve o'clock noon. अब यहाँ पर देखिए, इसका मतलब है कि तीसरा लाइव सेशन PF Office का PF एडवांस क्लेम को लेकर या फिर PF में जो भी प्रॉब्लम आ रही है उनको लेकर 9 जुलाई को 12 बजे किया जा रहा है। कहां पर किया जा रहा है? PF Office के यूट्यूब चैनल सोशल EPFO पे। जी हाँ, सोशल EPFO जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है इस पे किया जा रहा है। अब देखिए, अब बहुत से PF Members कहेंगे कि सर जब ये लाइव सेशन 12 बजे किया जा रहा था तो आप ये 4-5 बजे वीडियो क्यों डाल रहे हो, इसका फ़ायदा क्या है। अब एक चीज़ यहाँ पर आप लोग गौर कर रहे होगे, ये Message मेरे पास कितने बजे आया, आप लोग यहाँ पर देखिए, ये Message मेरे पास कितने बजे आया, एक बज के सत्तावन मिनट पे। अब आप मुझे खुद ही बताइए कि जब ये Message ही मेरे पास एक बज के सत्तावन मिनट पे आया है, PF Office वालों की इतनी लापरवाही है, तो मैं यहाँ पर आपको कैसे जल्दी अपडेट दे पाऊंगा। अभी मैं आप लोगों को लाइव सेशन दिखाता हूँ, आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है ना। लाइव सेशन दिखाता हूँ। ये आप देखिए, हमने EPFO का सोशल, आ, यूट्यूब चैनल खोल लिया, सोशल EPFO। यहाँ पर आप देखिए, अगर हम यहाँ पर लाइव के सेशन में देखेंगे, यहाँ पर लाइव के सेशन में जाएंगे, ठीक है, लाइव के सेशन में जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो live session on EPF advances streamed two hours ago, यानी यहाँ पर एक घंटे चौदह मिनट की भाई लाइव सेशन किया गया है PF Office द्वारा, ठीक है ना। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं, हाँ, यहाँ पर मैं आप लोगों को बिल्कुल सच सच बताऊं तो इस लाइव सेशन का कोई इतना बड़ा फ़ायदा नहीं है PF Members को, क्योंकि यहाँ पर किसी की भी कोई सुनवाई नहीं होती है, ठीक है ना। बाकी मैंने आपको Message के बारे में पूरी जानकारी दे दी, कंप्लीट जानकारी कि भाई epfo लाइव सेशन कर रहा था, इसलिए इन्होंने ये Message सभी PF Members के मोबाइल फ़ोन पर भेजा है। कैसे लगी आपको ये वीडियो, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। धन्यवाद।